Hello friends, welcome to Indian study. Indian study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि डेली बेसिस पे हम आप लोगों को चार क्लासेस प्रोवाइड करवा रहे हैं। सुबह पाँच बजे करंट, सुबह ग्यारह बजे जीके और दोपहर तीन बजे हिंदी की क्लास होती है और रात नौ बजे रीजनिंग की क्लास चलती है। तो सारी क्लासेस का टाइम मैं आपको बता चुका हूँ और इन सारी क्लासेस की पीडीएफ जो है वो टेलीग्राम चैनल पे हम आपको प्रोवाइड करवा रहे हैं डेली नाइट में। तो जो स्टूडेंट टेलीग्राम पे अभी तक ऐड नहीं हुए हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, तो आप एक बार ज़रूर से टेलीग्राम पे ऐड हो जाइएगा, ठीक है। तो टाइम को ना वेस्ट करते हुए हम पहले क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं। पहला क्वेश्चंस आपके सामने जो यश से युक्त हो, आज आपके 37 पूरे क्वेश्चंस लिए गए हैं, पूरे 37 क्वेश्चंस का टेस्ट लिया गया है, ठीक है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो पहला क्वेश्चन है जो यश से युक्त हो के लिए एक शब्द, वाक्यांशों के लिए एक शब्द, यहाँ से आपको एक दो क्वेश्चंस जरूर देखने को मिलेंगे, समझ रहे हैं। तो सही आंसर हो जाएगा, उसे बोलेंगे हम यशस्वी, यानी कि पहला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। खान में मिलना, इस मुहावरे का सही अर्थ क्या है? सॉरी, खाक में मिलना, यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा 42 का? तो 42 का सही आंसर हो जाएगा बर्बाद होना, यानी कि दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। पीठ ठोकना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? मुहावरे और लोकोक्ति, मोस्टली मुहावरे की बात की जाए तो मुहावरे तो आसान होते हैं, आसानी से आप लोगों को ये नंबर जो है आपके मार्क्स गेन करने में बहुत ज़्यादा प्रॉफिटेबल साबित होते हैं, लेकिन लोकोक्ति कुछ कुछ पहचान में नहीं आती। तो पीठ ठोकना मुहावरे का सही अर्थ हो जाएगा बढ़ावा देना, पहला ऑप्शन करेक्ट। बुद्धि बल से बड़ी होती है, इस लोकोक्ति का अर्थ क्या है? ये एक लोकोक्ति है, जल्दी बताओ। इडियम्स एंड फ्रेसेस आपने पढ़े होंगे इंग्लिश में, तो फ्रेसेस बोलते हैं लोकोक्ति को इंग्लिश में। तो बुद्धि बल से बड़ी होती है तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? अक्ल बड़ी या भैंस, जल्दी बताइए, यानी कि तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट, इस लोकोक्ति का अर्थ यही होगा। विषाद शब्द का विलोम शब्द हमको बताना है, विषाद का विलोम शब्द क्या होगा? तो विषाद का विलोम शब्द हो जाएगा हर्ष, यानी कि चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने पंक्तियां लिखी हैं दो, आराम से इस पंक्तियों को पढ़ो और इस पंक्ति में आप लोगों को कौन सा रस दिया हुआ है ये हमको बताना है। मोस्टली ऐसे क्वेश्चंस आपको तभी देखने को मिलेंगे जब एग्जामिनर क्वेश्चंस पेपर थोड़ा हार्ड बनाने होता है। अगर रस से कोई क्वेश्चंस आएगा तो वो स्थायी भाव से ही क्वेश्चंस मोस्टली आपको आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे, समझ रहे हैं। तो आप इस तरीके के क्वेश्चंस पे ज़्यादा ध्यान ना दें, जो भी इंपॉर्टेंट होंगे वो मैं आपको प्रैक्टिस करवा दूंगा, ठीक है। तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा वियोग श्रृंगार रस, यानी कि दूसरा ऑप्शन करेक्ट। मैला आंचल, इस पे इंपॉर्टेंट लगा लो, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। ये किसकी रचना है? मैला आंचल। तो मैला आंचल जो है ये फणीश्वर नाथ रेणु की रचना है, यानी कि तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। कामायनी वेरी इंपॉर्टेंट लगा लो, आप सभी लोग जानते हैं कि ये क्वेश्चन दो बार पूछा जा चुका है यूपी पुलिस कांस्टेबल में। तो कामायनी किसकी रचना है? तो ये जयशंकर प्रसाद की रचना है, तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका वही है, इसमें भी आपको रस बताना है, जल्दी बताइए 49 का सही आंसर क्या होगा।
यहाँ पर भी दोस्तों आपका वियोग श्रृंगार रस होगा और श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या होता है? रति। तो यानी कि पहला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन में भी आपको रस बताना है कि इसमें कौन सा रस होगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, जल्दी बताइए क्वेश्चन नंबर फिफ्टी। तो आपका सही आंसर हो जाएगा रौद्र रस। और रौद्र रस का स्थायी भाव क्या होता है? क्रोध। तो ये भी आपको पता होना चाहिए क्योंकि मोस्टली आप लोगों से यही पूछा जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, पचपन खंबे लाल दीवारें, ये किसकी कृति है? ये एक कृति है, किताब का नाम है। इस, इसके लेखक जो है वो कौन है? जल्दी बताइए। पचपन खंबे लाल दीवारें, तो सही आंसर हो जाएगा आपका उषा प्रिय वंदना, यानी कि दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, आपको वाक्य बताना है कि इसमें शुद्ध वाक्य कौन सा है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू, फिफ्टी टू का सही आंसर बताइए। बिल्कुल आपको शुद्ध वाक्य बताना है। फिफ्टी टू का सही आंसर क्या होगा? आप कहाँ जा रहे हैं, दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। कौन सा? दूसरा ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री, इसमें बताइए सही आंसर क्या होगा फिफ्टी थ्री का। तो फिफ्टी थ्री का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऐसी एकाग बात और सुनने में आती है, यानी कि तीसरा ऑप्शन जो होगा वो बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैंने देखा है कि आप लोग अभी इंटरेस्ट नहीं ले रहे हैं क्योंकि अभी एग्जाम डेट नहीं आई है। आप सभी लोग जानते हैं कि सितंबर में एग्जाम है जेल वार्डर का। आप लोग अगर मजाक में लेते रहोगे तो आप समझ सकते हैं कि तैयारी आपके हाथ से निकल जाएगी, जो आप परफॉर्मेंस जो है वो अच्छा नहीं कर पाओगे एग्जाम में, तो उसको भी थोड़ा ध्यान दीजिए। फिफ्टी फोर का सही आंसर क्या होगा जल्दी बताइए। तो सही आंसर हो जाएगा हमारा विचार तो यही है। चौथा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव, फिफ्टी फाइव का सही आंसर क्या होगा जल्दी बताइए। फिफ्टी फाइव का, फिफ्टी फाइव का सही आंसर हो जाएगा यहाँ गाय का शुद्ध दूध मिलता है, यानी कि पहला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। गीतांजलि के रचयिता जल्दी बताओ, इन्हीं को मिला था सबसे पहले नोबेल पुरस्कार इसी पुस्तक के लिए, समझ रहे हैं। और गीतांजलि जो है वो कविताओं का संग्रह है। इसके रचयिता कौन है? आप सभी लोग जानते हैं, जिन्होंने भारत और बांग्लादेश का राष्ट्रीय गान लिखा, रविन्द्रनाथ टैगोर, यानी कि पहला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। अगर आपने पूरा मेरी बोली सुनी होगी तो इसी क्वेश्चंस में चार क्वेश्चंस बता दिए। भारत दुर्दशा किसकी कृति है जल्दी बताओ। भारत दुर्दशा, तो भारत दुर्दशा जो है ये भारतेंदु हरिश्चंद्र की कृति है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना इस बात का। नेक्स्ट क्वेश्चन, जो सब कुछ जानता हो, जानता हो के लिए एक शब्द क्या होगा जल्दी बताओ। वाक्यांशों के लिए एक शब्द, जो सब कुछ जानता हो उसको क्या बोलेंगे हम? सर्वज्ञ। दूसरा पहला ऑप्शन करेक्ट। अधिवेशन में कौन सा उपसर्ग है? पचास बार बता चुका हूं कि उपसर्ग जो है वो किसी भी शब्द के आगे लगे होते हैं, जबकि प्रत्यय जो है वो पीछे लगे होते हैं। तो अभी अधिवेशन शब्द में कौन सा उपसर्ग है? अधिवेशन में उपसर्ग हो जाएगा अधि उपसर्ग, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। कमल का पर्यायवाची शब्द निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है? समझ रहे हैं? देखो कमल के पर्यायवाची में मोस्टली आपको जा जो है वो एंड में देखने को मिलेगा, समझ रहे हैं।
ये आपकी ट्रिक है। देखो जलज और अंबुज ये दोनों तो हैं, समझ रहे, तो ये दोनों कमल के पर्यायवाची हैं, लेकिन पदम भी आपका कमल का पर्यायवाची है, कोरख ये कमल का पर्यायवाची नहीं है, यानी कि तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, यमुना का पर्यायवाची कौन सा नहीं है, ये बताओ कौन सा नहीं है। देखो कालिंदी भी है, रवि तनिया भी है, अर्कजा भी है, भिलंगा ये यमुना का पर्यायवाची नहीं है, चौथा ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें आपको रस बताना है कि कौन सा रस है, जल्दी बताओ। क्वेश्चन नंबर 62, 62, 62 का सही आंसर क्या हो जाएगा, इसमें हो जाएगा आपका शांत रस। अच्छा आज का क्वेश्चन यही है कि शांत रस का स्थायी भाव क्या होता है। स्थायी भाव आपको बताना है कि शांत रस का स्थायी भाव क्या होता है। इस क्वेश्चन का आंसर जो है वो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो आज का आपका होमवर्क में जो क्वेश्चन है वो यही है, ठीक है। तो ज़रूर से उम्मीद है मुझे कि सभी लोग आंसर देंगे। बुंदेली हिंदी किस उपभाषा समूह की बोली है? बुंदेली हिंदी किस उपभाषा समूह की बोली है? क्वेश्चन नंबर 63, तो सही आंसर हो जाएगा पश्चिमी हिंदी। कहाँ की बोली है? पश्चिमी हिंदी की। दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। कुकरमुत्ता किस कवि की कविता है? ये एक कविता का नाम है, ध्यान रखना, समझ रहे हैं। तो ये किस कवि की कविता है? क्वेश्चन नंबर 64, सही आंसर हो जाएगा निराला, यानी कि पहला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनोज किसका पर्यायवाची शब्द है? जल्दी बताओ, मनोज किसका पर्यायवाची शब्द है? 65, तो मनोज जो है वो किसका पर्यायवाची शब्द है? कामदेव। अब आप ये नहीं सोचना कि इसमें भी पीछे जाए तो ये कमल का ही होगा, नहीं भैया, जो इंपॉर्टेंट थे वो मैंने आपको बता दिया, समझ रहे। तो मनोज जो है ये कामदेव का पर्यायवाची होगा, यानी कि इस क्वेश्चन का दूसरा ऑप्शन करेक्ट। श्रवण का सही संधि विच्छेद क्या होगा? जल्दी बताओ, श्रवण का सही संधि विच्छेद। क्वेश्चन नंबर 66, 66 का सही आंसर क्या हो जाएगा? स्रो प्लस अन, यानी कि दूसरा ऑप्शन जो होगा बिल्कुल करेक्ट है। मना प्लस वल में संधि बताइए, यहाँ पर कौन सी संधि होगी? विसर्ग संधि होगी। इसका संधि बताओ, ये संधि विग्रह दिया हुआ है, तो सही आंसर हो जाएगा मनोबल, तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। हसाना क्रिया क्या है? किस प्रकार की क्रिया है हसाना? 68, जल्दी बताओ। हसाना जो है वो एक प्रकार की प्रेरणार्थक क्रिया है, यानी कि तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। प्रेम सागर किस कारक के समास का उदाहरण है? किस प्रकार के समास का उदाहरण है प्रेम सागर? जल्दी बताओ। प्रेम से भरा हुआ सागर, उसको बोलेंगे हम प्रेम सागर। और जहाँ रख जहाँ पर कारक चिन्हों का बोध होता है वहाँ तत्पुरुष समास होता है, कई बार मैं आपको बता चुका हूँ। दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। यथाशक्ति में कौन सा समास है? बता चुका पचास बार। आगे आपको यथा दिख जाए, यावत दिख जाए, भर दिख जाए, प्रा दिख जाए, प्रति दिख जाए, यहाँ पर जो भी दिख जाए तो आंख बंद करके अव्ययी भाव समास लगा देना, तो पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अवरोध शब्द का विलोम शब्द आपको बताना है कि विलोम शब्द कौन सा होगा अवरोध का।
तो सेवेंटी वन का सही आंसर क्या हो जाएगा? अनवरोध, यानी कि पहला ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, जो आकाश में विचरण करता हो के लिए एक शब्द क्या होगा? रात में चरने वालों के लिए तो निशाचर होता, समझ रहे हैं, ये तो होगा आपको, होगा नहीं, ठीक है। सेवेंटी टू का खच्चर होगा नहीं, रजनी भी वही हो जाएगा, रजनी और निशाचर जो एक दूसरे के पर्यायवाची हैं, तो बचा क्या है? एक ही बचा क्या? खेचर, यानी कि चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। आस्तीन का सांप मुहावरे का सही अर्थ क्या है? जल्दी बताएं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि आम बोलचाल की भाषा में ये यूज भी होता है, तो उसको बोलते हैं हम विश्वासघाती, यानी कि इस क्वेश्चन का पहला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। आंखों का तारा मुहावरे का सही अर्थ क्या है? सिंपल है बहुत ही ज़्यादा, जल्दी बताओ इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा, जल्दी बताओ। सेवेंटी फोर का तो सही आंसर हो जाएगा आपका सेवेंटी फोर का अत्यंत प्रिय, आंखों का तारा यानी कि बहुत ज़्यादा प्रिय होना, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। शांत रस का स्थायी भाव, जो हमने होमवर्क में पूछा है वही क्वेश्चन आपका आ गया। तो शांत रस का स्थायी भाव क्या होता है? जल्दी बताओ क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव, बिल्कुल ठीक, शांत रस का स्थायी भाव होता है निर्वेद। और ये जितने भी स्थायी भाव होते हैं ना बहुत इंपॉर्टेंट है ये सारे के सारे, यहाँ से आपको एक क्वेश्चन देखने को मिलता ही है। यानी कि अगर आपने नौ रस होते हैं, नौ रस के अगर आपने स्थायी भाव याद कर लिए, और मोस्टली बहुत सिंपल भी होते हैं, तो वहाँ से आपके एक दो नंबर तो पक्के हैं ही बिल्कुल। चौपाई किस प्रकार का छंद है? जल्दी बताओ। और चौपाई के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? बताया था मैंने, सोलह मात्राएं होती हैं। और किस प्रकार का छंद है चौपाई, ये भी मैंने आपको बताया था, ये मात्रिक छंद है, समझ रहे हैं। तो दोस्तों ये था आपका पूरे थर्टी सिक्स क्वेश्चंस का टेस्ट, जो कि मैंने आज की इस वीडियो में आपको पढ़ा दिया। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा, और जितने भी इस टेस्ट में नंबर आए हैं तो ज़रूर से आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। साथ ही साथ पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आपको मिल जाएगी, और सारी पीडीएफ हम लोग फ्री में प्रोवाइड करवाते हैं, आपसे कुछ भी पैसा नहीं लिया जाता है। तो आप लोग टेलीग्राम पे ज़रूर ऐड हो जाइएगा। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह की वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।